Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिज़ाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी है ये डिज़ाइन बनाने में। राइट साइड है देखिए ये इस पैटर्न का और ये है इसकी रॉन्ग साइड। इस डिज़ाइन को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं। Gents sweater, ladies sweater, cardigan, jacket, बच्चों के Sweater, कहीं पे भी आप इसको बना सकती हैं। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें टेन के मल्टीपल फंदे चाहिए, ten plus ten plus two plus two extra edge stitch के लिए। तो हमारी ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी, यानी ten plus ten plus four फंदे एक्स्ट्रा हम रखेंगे तो हमारी डिज़ाइन सेट हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने ten plus ten plus two plus two extra करके ट्वेंटी फोर फंदे ले लिए हैं। फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे हम इस डिज़ाइन को बनाना। तो देखिए पहला फंदा उतार के ऊन पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दो फंदे हम ऐसे लेके पलट लेंगे सिलाई पे और बैक लूप से दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। फिर एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे बनाएंगे और दो फंदे हम इस तरफ को दो का एक करेंगे और यार्न ओवर करेंगे। तो देखिए यहाँ से ये हमारा एज स्टिच है, दो, चार, छः, आठ और ये दस फंदे हो गए। इन्हीं दस फंदों को हमको रिपीट करना है। दो फंदा सीधा बनाना है, यार्न ओवर करना है, दो का एक करना है, फिर चार फंदे सीधे, दो का एक करेंगे, यार्न ओवर। अब इन्हीं को फिर से रिपीट करते हैं। तो दो सीधा, यार्न ओवर, दो फंदा ऐसे बैक लूप से हम दो का एक करेंगे पलट के, फिर एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे बनाएंगे, फिर इधर को हम बैक लूप से दो का एक करेंगे, इस तरह से दो का एक करेंगे, यार्न ओवर करेंगे, दो सीधा बनाएंगे और एज स्टिच को भी हम सीधा बना देंगे। रॉन्ग साइड सेकेंड रो, पूरी रो हम उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो इसको जितने भी हमारे फंदे हैं सभी फंदों को हम इस तरह से उल्टा बना देंगे। जाली जो हमने डाली है यार्न ओवर करके उसको भी, और जितने भी फंदे हैं सबको हम इस तरह से उल्टा उल्टा सेकेंड रो में कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड से सेकेंड रो है ये, तो सभी फंदा उल्टा उल्टा।
ये देखिए, third row right side edge stitch को उठा उतार लेंगे बिना बुने, दो फंदा सीधा बनाएंगे। ये जो हमने यार्न ओवर करके जाली डाली थी इसको भी हम सीधा बनाएंगे, यानी तीन फंदे हमने सीधा बना लिया एज स्टिच के बाद। यार्न ओवर करेंगे और दो फंदे बैक लूप से दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे और फिर से दो फंदे हम इस तरफ को लेके दो का एक कर देंगे। यार्न ओवर करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब देखिए ये हमारा एज स्टिच दो, चार, छः, आठ और दस, इन्हीं दस फंदों को हमको फिर से रिपीट करना है। तो देखिए दो सीधा बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, सॉरी तीन सीधा बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दो फंदे बैक लूप से दो का एक करेंगे, दो फंदा सीधा बनाएंगे और दो फंदे इस तरफ को लेके दो का एक करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और तीन फंदा सीधा बनाएंगे। एज स्टिच भी सीधा। चौथी सिलाई रॉन्ग रॉन्ग साइड से पूरा उल्टा उल्टा। चौथी सिलाई पूरी उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरह से आ रहा है। Fifth row right side edge stitch को उतार लेंगे बिना बुने। अब देखिए एक, दो, तीन और ये चार फंदे हमने सीधे बनाए, यार्न ओवर करेंगे और अब बीच में फंदे हमारे जो हैं वो कम हो गए हैं, तो दो फंदे इस तरफ से दो का एक करेंगे और दो फंदे इधर से दो का एक करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक, दो, तीन फंदे सीधे बनाएंगे। अब देखिए यहाँ से इन्हीं फंदों को रिपीट करेंगे। ये हमारा दो, चार, छः, आठ और दस, ये इतना फंदा जो है इसको हम रिपीट करेंगे। अब यहाँ पे एक, दो, तीन और ये चार सीधा यार्न ओवर करेंगे, दो फंदा एक साथ बनाएंगे, और दो फंदा इधर को एक साथ बनाएँगे। देखिए इस तरह से ये ट्रायंगल के शेप में बन रहा है। यार्न ओवर करेंगे और एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे और एज स्टिच को सीधा। पाँच सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। छठवीं सिलाई अब हम जो बनाएँगे उसको हम सीधा बनाएँगे, उल्टा ना बना के सीधा सीधा बनाएँगे। सारी सिलाई को सीधा सीधा करेंगे। छठवीं सिलाई रॉन्ग साइड से सीधा सीधा। अभी तक हमने दो बार उल्टा उल्टा बनाया, अब हम इसको सीधा सीधा बनाएँगे। सारे फंदे सीधे सीधे। ये देखिए, सातवीं सिलाई राइट साइड से फिर से पूरा सीधा सीधा, पूरा सीधा सीधा। देखिए इस तरह से। आठवीं सिलाई रॉन्ग साइड से फिर से पूरा सीधा सीधा। पहला फंदा उतार के ऊन पीछे करेंगे और सभी फंदों को सीधा सीधा बनाएँगे। आठवीं सिलाई रॉन्ग साइड पूरा सीधा सीधा। ये देखिए, नौवीं सिलाई राइट साइड से फिर से पूरा सीधा सीधा बनाएँगे। पहला फंदा उतारेंगे, ऊन पीछे करेंगे और नाइन्थ रो पूरा सीधा सीधा। यहाँ पे पूरा सीधा सीधा इस तरह से। और टेंथ रो दसवीं सिलाई रॉन्ग साइड से पूरा सीधा सीधा। ये देखिए यहाँ पे हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई। तो इन्हीं दस सिलाइयों को हम रिपीट करते जाएंगे तो हमारी ये डिज़ाइन बनती जाएगी। दो डिज़ाइन के बीच में इस तरह से ये गार्टर स्टिच की गैपिंग आएगी, जैसे इसमें है देखिए इस तरह से गार्टर स्टिच है और बीच में हमारी ये डिज़ाइन पड़ी है। तो इस तरह से डिज़ाइन हमारी और बट के आएगी। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।